नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आप लोगों के अपने YouTube channel uttar pathshala में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttarakhand Lab Assistant और Paryavaran Paryavekshak से रिलेटेड जो एमसीक्यू सीरीज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं उसके बारे में, और Lab Assistant और Paryavaran Paryavekshak के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके हो सकते हैं उसके इंट्रोडक्शन पार्ट में हम आज उन क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। और इससे पहले दोस्तों एक एनसीईआरटी सीरीज हम आप लोगों के लिए लेके आए थे जिसमें हमने क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ की जो एनसीईआरटी है साइंस की, उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आपके बन सकते थे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो हम आप लोगों के लिए लेके आए थे। तो अगर आप लोगों ने एनसीईआरटी सीरीज Lab Assistant Paryavaran Paryavekshak की नहीं देखी है तो वो आपको हमारे चैनल uttar pathshala की प्लेलिस्ट में देखने के लिए मिल जाएगी और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कर दूंगा, जिसके माध्यम से आप एनसीईआरटी वाली सीरीज जो हमारी थी उसे भी देख सकते हैं। और ये जो सीरीज है दोस्तों जो हम आज स्टार्ट कर रहे हैं, ये एक नई सीरीज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, क्योंकि इसमें जो हमारी अप्रोच रहने वाली है वो एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच हमारे रहने वाली है, जिस कारण से हम इसे एक नए सिरे से स्टार्ट कर लेके आए हैं। हमने उसी एनसीईआरटी वाली सीरीज को आगे नहीं बढ़ाया क्योंकि नाइन्थ और टेंथ यानी कि जो आपका यूनिट फर्स्ट था वो हमने वहां कंप्लीट कर लिया है और हम यूनिट सेकंड की ओर हम बढ़ रहे हैं, तो हम एक नई सीरीज के साथ आप लोगों के लिए लेके आए हैं। तो दोस्तों Uttarakhand Lab Assistant और Paryavaran Paryavekshak की सीरीज आप लोगों की होगी, जिसमें आप लोगों को फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों के क्वेश्चन जो है एमसीक्यू के माध्यम से हम देने का प्रयास करेंगे और निरंतर अंतराल में आपको ये हर वीक में आपको ये जो सीरीज है वो आपको देखने के लिए मिल जाएगी uttar pathshala YouTube channel पे। तो सबसे पहले आप सभी लोग इस सीरीज को अपने सभी दोस्तों के साथ, जिन लोगों ने Lab Assistant या Paryavaran Paryavekshak या कोई भी अन्य एग्जाम जिसमें भी साइंस का सेक्टर जो है पूछा जाता है, तो वो आप लोग, आप सभी लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देंगे और लाइक कर देंगे वीडियो को। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही नेक्स्ट पार्ट इस सीरीज का अपलोड हो तो आप सभी के पास एक नोटिफिकेशन आ जाए और आप नियमित समय में जो ये Lab Assistant और Paryavaran Paryavekshak की जो ये सीरीज है इसे आप लोग देख सकें। दोस्तों सबसे पहले इस सीरीज को, क्योंकि ये इंट्रोडक्शन पार्ट है, तो इसमें सबसे पहले आप लोगों के कुछ डाउट जो आपके माइंड में थे, आपने कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमने भेजे थे, तो उनको मैं क्लियर कर देना चाहता हूं। सबसे पहला डाउट जो है आपका एग्जाम रिलेटेड था और दूसरा जो डाउट आपका है वो आपका syllabus से रिलेटेड है, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्हें अभी तक Lab Assistant और Paryavaran Paryavekshak का जो syllabus है वो अभी तक नहीं पता है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ exam date की। तो exam date दोस्तों अभी तक Lab Assistant और Paryavaran Paryavekshak की निर्धारित नहीं हुई है और अभी जो है वर्तमान में Uttarakhand में आचार संहिता लागू है और 10 मार्च तक जो है आचार संहिता Uttarakhand में देखने के लिए मिलेगी। तो 10 मार्च तक तो दोस्तों इसका आपका एग्जाम होना नहीं है। अब जो एग्जाम की बात आई Lab Assistant और Paryavaran पर्यवेक्षक की, तो वो आपकी 10 मार्च के बाद ही होगी। तो 10 मार्च के बाद अगर वो होती है तो वो आपकी होगी मई, जून, जुलाई, इन महीनों में होगी। यानी कि आप सभी के पास छह महीने का एक सफिशिएंट टाइम है Lab assistant और पर्यावरण पर्यवेक्षक की तैयारी करने के लिए। तो आप सभी लोग जिन्होंने अभी तक कुछ भी तैयारी नहीं की है, अगर आप आज से भी इसके लिए तैयारी करना स्टार्ट करते हैं तो एग्जाम की तैयारी करने के लिए छह महीने आपके पास पूरे हैं और किसी भी एग्जाम को निकालने के लिए छह महीने पर्याप्त हैं दोस्तों, क्योंकि इसका syllabus उतना वास्ट नहीं है कि जो छह महीने में भी पूरा नहीं किया जा सके। तो दोस्तों ये आप लोगों के ऊपर है, आप लोगों के ऊपर है कि आप लोग किस प्रकार से अपनी तैयारी को डायरेक्शन देते हैं और किस प्रकार से आप लोग अपना सिलेक्शन निर्धारित करते हैं। ये सभी आप लोगों के ऊपर है और आप लोगों के पास जो समय है उसकी कमी नहीं है, आपके पास पर्याप्त समय है। और दूसरी चीज जो आप लोगों की है syllabus से रिलेटेड, syllabus दोस्तों आप लोगों को तीन यूनिट में इसका बांटा गया है आयोग के द्वारा। फर्स्ट यूनिट जो है, जो उसमें आपका नाइन टेन टेंथ की जो साइंस है उससे रिलेटेड क्वेश्चन से मिला के आपकी फर्स्ट यूनिट जो है वो बनाई गई है। सेकेंड यूनिट में बात करी गई है आपकी फिजिक्स और केमिस्ट्री वाले पोर्शन की। सेकेंड यूनिट में जो और जो उसका लेवल जो होगा वो होगा आपका इलेवन ट्वेल्थ का। और जो थर्ड यूनिट है syllabus की, उसमें बात की गई है आपके बायोलॉजी और मैथ्स सेक्टर की, यानी कि जो बायोलॉजी वाले हैं वो बायोलॉजी के साथ जाएंगे और जो मैथ्स वाले हैं वो मैथ्स के साथ जाएंगे। तो इस टाइप से आपका जो syllabus है वो तीन part में डिवाइड है, यानी कि नाइन टेंथ की साइंस, इलेवन ट्वेल्थ की साइंस और जो आपका एक टाइप से आप ऑप्शनल कह लें, चाहे वो मैथ्स हो चाहे वो बायोलॉजी हो, तो इन सभी से मिलकर आपका जो एग्जाम पैटर्न है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। और छः महीने का पर्याप्त समय आप लोगों के पास है, तो जिसने भी जीरो लेवल से भी अभी तक कुछ भी तैयारी नहीं की है तो उसके पास भी एक अच्छा समय है। तो दोस्तों आज की सीरीज के बारे में हम आप लोगों को बता दें कि इस सीरीज में आप लोगों को सभी चीज़ें यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। इंट्रोडक्शन ये part है, तो इस part को आप लोग देखिए और हर हफ्ते आप लोगों को ये जो सीरीज है यूट्यूब पे देखने के लिए मिलेगी। और इसकी जो पीडीएफ फाइल है वो आपको हमारे Telegram group और आपको हमारे whatsapp group में देखने के लिए मिल जाएगी, आप उन पे जुड़ सकते हैं। और Lab assistant के लिए हम लोगों ने एक लगातार से बहुत टाइम पहले हमने एक ग्रुप बना दिया था जिसपे हम रोज लगातार अपडेट देते रहते हैं lab assistant exam को लेके, और उससे हम जो हमारे पोल क्रिएट करते रहते हैं हर शाम को, जिसमें आप लोगों को Lab assistant और पर्यावरण पर्यवेक्षक के लिए जो क्वेश्चंस है वो आपसे पूछे जाते हैं। इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएंगे, जिनके माध्यम से आप टेलीग्राम भी व्हाट्सएप भी ज्वाइन कर सकते हैं। और टेलीग्राम में आप लोगों को हर शाम को जो है क्वेश्चंस जो है आपके साइंस से रिलेटेड जो आपके Lab assistant के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो पूछे जाते हैं। और ये सीरीज जो है आपको हर हफ्ते अब यूट्यूब में देखने के लिए मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लेंगे। तो दोस्तों आज की सीरीज को स्टार्ट करते हैं। आज की सीरीज का जो पहला क्वेश्चन है वो आप लोगों के सामने ये रहा कि निम्नलिखित में से किस बी विटामिन का नाम सही सुमेलित है।
First vitamin B two riboflavin, two vitamin B three niacin, vitamin B seven biotin, vitamin B twelve cyanocobalamin. तो आपने बताना है कि इनमें से जो बी विटामिन है, आप लोगों को पता होगा कि विटामिन बी ट्वेल्व पार्ट्स में डिवाइड है, तो उनमें से किसका जो वैज्ञानिक नाम है सही सुमेलित है। ए ऑप्शन है केवल एक और दो, बी ऑप्शन है केवल दो और तीन, सी ऑप्शन है एक तीन और चार, और डी ऑप्शन है आपका ये सभी। तो आपने बताना है कि इसमें से किस बी विटामिन का नाम सही सुमेलित है और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि विटामिन बी टू का जो रासायनिक नाम है या वैज्ञानिक नाम जो है वो है राइबोफ्लेविन, विटामिन बी थ्री का जो वैज्ञानिक नाम है वो है रियासिन, विटामिन बी सेवन का जो वैज्ञानिक नाम है वो है बायोटिन, और विटामिन बी ट्वेल्व का जो वैज्ञानिक नाम है वो है सयानोकोबालामाइन। तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखेंगे और विटामिन से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आप लिख के ले जाइए कि आएगा ही आएगा। तो विटामिन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आपके होंगे तो उसको आप लोग ध्यान से अपने सिलेबस में पढ़ेंगे और उसको अलग से हाईलाइट कर दीजिएगा, क्योंकि इससे एक क्वेश्चन आपका जरूर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि निम्नलिखित में से किस दृष्टि दोष में रेटिना के सामने प्रकाश का फोकस उत्पन्न होता है। ए ऑप्शन है निकट दृष्टि दोष, बी ऑप्शन है दूर दृष्टि दोष, सी ऑप्शन है आपका जरा दृष्टि दोष और डी ऑप्शन आपका इनमें से कोई नहीं। तो आपने बताना है कि इनमें से किस दृष्टि दोष में रेटिना के सामने प्रकाश का फोकस उत्पन्न होता है और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, निकट दृष्टि दोष। तो निकट दृष्टि दोष में दोस्तों प्रकाश का फोकस जो है रेटिना के सामने होता है। निकट दृष्टि दोष में जो है निकट की वस्तुएं अच्छी से दिखाई देती हैं और दूर की वस्तुएं दोस्तों साफ नहीं दिखाई देती हैं। इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि जब बंद थैली में रखे बंधवत खाद्य पदार्थ को सूक्ष्म तरंग में तापित किया जाता है तब सबसे पहले थैली में छेद क्यों किया जाता है, आपने बताना है। ए ऑप्शन आपका थैली में भाप के दाब से फटने से बचाने के लिए, बी ऑप्शन है ताप को छेद के द्वारा खाद्य पदार्थ में प्रवेश करने के लिए, सी ऑप्शन आपका सूक्ष्म तरंग को छेद के द्वारा खाद्य पदार्थों में प्रवेश करने के लिए और डी ऑप्शन आपका खाद्य पदार्थ के सुगंध को छेद के द्वारा बाहर आने के लिए। तो ये आपके ऑप्शन है और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि थैली को भाप के दाब से फटने से बचाने के लिए बंद थैली को जो का जो खाद्य पदार्थ होता है सूक्ष्म तरंग में जब उसे तापित किया जाता है तो सबसे पहले उसमें छेद किया जाता है ताकि थैली जो है भाप के दाब से फट ना जाए। ये आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि न्यून तापमान पैदा करने के लिए निम्नलिखित में से किस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है। ए ऑप्शन आपका अतिचालकता, बी ऑप्शन आपका जूल केल्विन प्रभाव, सी ऑप्शन आपका ताप विद्युत प्रभाव और डी ऑप्शन आपका रुद्धोष्म विचुंबकन। तो आपने बताना है कि न्यून तापमान पैदा करने के लिए निम्नलिखित में से किस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि रुद्धोष्म विचुंबकन। तो रुद्धोष्म विचुंबकन में जो है दोस्तों न्यून तापमान पैदा करने के लिए सिद्धांत का प्रयोग इसका किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि वायु में ध्वनि का वेग तापमान में बढ़ने से घटता है, तापमान के घटने से बढ़ता है, तापमान पर आश्रित नहीं रहता है या तापमान के घटने से घटता है। तो ये आपने बताना है कि वायु में ध्वनि का वेग किस प्रकार से जो है वो बदलता है। आपने बताना है कि तापमान के बढ़ने पर घटेगा, तापमान के घटने में बढ़ेगा, या तापमान पर आश्रित नहीं रहेगा, या तापमान के घटने से घटेगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वायु में ध्वनि का वेग तापमान पर आश्रित नहीं रहता है। इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे और इस टाइप के जो भी क्वेश्चन होते हैं उन लोगों सभी क्वेश्चन आप लोग अपने माइंड में रख के चलेंगे, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन एग्जामिनर के लगातार हिट पॉइंट में रहते हैं और इस टाइप के क्वेश्चन आपके जो साइंस जिसमें ज़्यादातर पूछी जाती है उसमें लगातार पूछे जाते हैं कि वायु में ध्वनि का वेग घटेगा बढ़ेगा, या जब आपकी जो लिफ्ट है वो अचानक से टूट जाएगी तो जब उसमें भारहीनता दिखेगी या भार बढ़ेगा। इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम पेपर में आपको देखने के लिए मिलते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि एक निर्वात मार्जक भाप के अंतर नियम के अनुसार कार्य करता है, चंद्र में वह कैसे कार्य करेगा? चंद्र यानी कि चंद्रमा में वह कैसे कार्य करेगा? ए ऑप्शन है आपका पृथ्वी के समान ही कुशल रूप से कार्य करेगा, बी ऑप्शन है कार्य नहीं करेगा, सी ऑप्शन है कम कुशलता से कार्य करेगा और डी ऑप्शन आपका अधिक कुशलता से कार्य करेगा। तो आपने बताना है कि जो एक निर्वात मार्जक भाप के अंतर नियम के अनुसार जो कार्य करता है वो चंद्रमा में किस टाइप से काम करेगा। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि चंद्रमा में वो निर्वात मार्जक भाप का जो अंतर नियम के अनुसार काम करता है वो चंद्रमा में काम नहीं करेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि किस द्रव के पृष्ठ तनाव का कारण है, यानी कि किसी द्रव के पृष्ठ तनाव का कारण है। ए ऑप्शन है अणुओं के मध्य आसंजक बल, बी ऑप्शन है अणुओं के मध्य ससंजक बल, सी ऑप्शन है अणुओं के मध्य गुरुत्वाकर्षण बल और डी ऑप्शन आपका अणुओं के मध्य विद्युत बल। तो आपने बताना है कि किसी द्रव के पृष्ठ तनाव का इनमें से क्या कारण हो सकता है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अणुओं के मध्य ससंजक बल जो है वो किसी द्रव के पृष्ठ तनाव का कारण होता है। इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि किसी पदार्थ का फोटोग्राफ लेने के लिए अपेक्षित उद्भासन काल किस पर निर्भर करता है? ए ऑप्शन आपका पदार्थ की चमक पर, बी ऑप्शन है फोटोग्राफर के कौशल पर, सी ऑप्शन है पदार्थ की निकटता पर और डी ऑप्शन आपका पदार्थ के आकार पर। तो आपने बताना है कि किसी पदार्थ का फोटोग्राफ लेने के लिए अपेक्षित उद्भासन काल किस पर निर्भर करता है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पदार्थ की चमक पर। तो पदार्थ की चमक पर वो उद्भासन काल जो है वो निर्भर करता है किसी पदार्थ का फोटोग्राफ लेने के लिए। और इस प्रकार के जो व्यवहारिक क्वेश्चन है वो भी आप लोगों से एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इस टाइप के जो भी आपके व्यवहारिक क्वेश्चन होंगे उन लोगों को भी आप लोग ध्यान में रख के चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि आवर्धक लेंस वास्तव में क्या होता है? ए अवतल लेंस, बी अवतल लेंस, यानी कि ए और बी गलती से सेम ऑप्शन हो गए हैं तो उनको एक ही मानिए, और सी ऑप्शन आपका उत्तल लेंस और डी ऑप्शन आपका बेलनाकार लेंस। तो आपने बताना है कि आवर्धक लेंस वास्तव में क्या होता है, अवतल, उत्तल, बेलनाकार। तो आपने बताना है कि जो आवर्धक लेंस होते हैं वो इनमें से क्या होते हैं, और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी उत्तल लेंस। तो आवर्धक लेंस जो हैं वो एक टाइप के क्या होते हैं, उत्तल लेंस होते हैं, इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि ब्लू बेबी सिंड्रोम किन लवणों के कारण होता है। ए ऑप्शन आपका सल्फेट, बी ऑप्शन है क्लोराइड, सी ऑप्शन है कार्बोनेट और डी ऑप्शन आपका नाइट्रेट। तो आपने बताना है कि ब्लू बेबी सिंड्रोम किन लवणों के कारण होता है, और इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि नाइट्रेट। तो नाइट्रेट लवण के कारण क्या होता है आपका ब्लू बेबी सिंड्रोम आपका होता है। ब्लू बेबी सिंड्रोम जो है वो भूमिगत जल के साथ नाइट्रेट के संयोग से बनता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है उसके ए ऑप्शन न्यूक्लियस के प्रोटॉनों की संख्या पर, बी ऑप्शन न्यूक्लियस के न्यूट्रॉनों की संख्या पर, सी ऑप्शन न्यूक्लियस के इर्द गिर्द घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर और डी ऑप्शन आपका न्यूक्लियस में न्यूक्लियॉनों की संख्या पर। तो आपने बताना है कि किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार इनमें से किस पर निर्भर करता है, और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि न्यूक्लियस के प्रोटॉनों की संख्या पर उस परमाणु का रासायनिक व्यवहार जो है वो निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि इनमें से कौन सी एक परमाणु वाली गैस है। ए ऑप्शन है आपका ऑक्सीजन, बी ऑप्शन है नियॉन, सी ऑप्शन है नाइट्रोजन और डी ऑप्शन आपका फ्लोरीन। तो आपने बताना है कि इनमें से कौन सी एक परमाणु वाली गैस है, और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि जो नियॉन आपकी है, नियॉन एक परमाणु वाली आपकी गैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि पीतल किसकी मिश्र धातु होती है, आपने बताना है। ए सीसा और टिन, बी जस्ता और तांबा, सी जो है ऑप्शन है आपका जस्ता, टिन और तांबा, और डी है आपका एंटीमनी, टिन और सीसा। तो आपने बताना है कि पीतल जो है वो इनमें से किस मिश्र धातु की होती है, आपने बताना है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि जस्ता और तांबा मिश्र जब हम मिश्रित करते हैं तब हमारा क्या बनता है, पीतल बनता है। इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे, यानी कि पीतल जो है वो जस्ता तांबा मिश्र धातु होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि कांच प्रबलित प्लास्टिक बनाने के लिए किस प्रकार के कांच का प्रयोग किया जाता है। ए ऑप्शन आपका पायरेक्स कांच, बी ऑप्शन आपका फ्लिंट कांच, सी ऑप्शन आपका क्वार्ट्ज कांच और डी ऑप्शन आपका रेशा कांच। तो आपने बताना है कि कांच प्रबलित प्लास्टिक बनाने के लिए किस प्रकार के कांच का प्रयोग किया जाता है, और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि रेशा कांच। तो रेशा कांच जो है दोस्तों वो कांच प्रबलित प्लास्टिक बनाने के लिए प्रयोग में लिया जाने वाला कांच है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि तीव्र सीसा विषाक्तन को डैश भी कहते हैं। तो आपने बताना है कि तीव्र सीसा विषाक्तन जो है वो इसमें से किस को कहा जाता है।
ए ऑप्शन है इटाई इटाई, बी ऑप्शन है प्लम्बिज्म, सी ऑप्शन है न्यूरेजिया और डी ऑप्शन आपका बाइसोनोसिस। तो आपने बताना है कि तीव्र सीसा विषाक्तन इसमें से किसे कहा जाता है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्लम्बिज्म जो है इसका राइट आंसर होगा, यानी कि तीव्र सीसा विषाक्तन को प्लम्बिज्म भी कहा जाता है। इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि जर्मन सिल्वर में निम्नलिखित धातुएं होती हैं। ए ऑप्शन तांबा, जस्ता और निकेल, बी ऑप्शन तांबा, जस्ता और एल्यूमिनियम, सी ऑप्शन तांबा, जस्ता और सिल्वर, डी ऑप्शन जस्ता, सिल्वर और निकेल। तो आपने बताना है कि जो जर्मन सिल्वर नाम से हम जानते हैं वो इनमें से किन धातुओं से मिलकर बना होता है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि तांबा, जस्ता और निकेल से मिलकर आपका बना होता है कौन, जर्मन सिल्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि निम्न में से किसमें शीशे की मात्रा अधिक पाई जाती है। ए ऑप्शन आपका कोयला, बी ऑप्शन है खाना पकाने की गैस, सी ऑप्शन आपका उच्च ऑक्टेन वाला ईंधन और डी ऑप्शन आपका निम्न ऑक्टेन वाला ईंधन। तो आपने बताना है कि इनमें से किसमें शीशे की मात्रा अत्यधिक यानी कि अधिक पाई जाती है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उच्च ऑक्टेन वाला जो ईंधन होता है उसमें जो है सीसे की मात्रा अधिक पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि वह तत्व जो प्रकृति में नहीं होता है लेकिन कृत्रिम रूप से उत्पन्न किया जाता है क्या है। इनमें से आपने बताना है कि वो प्रकृति में नहीं होता है लेकिन कृत्रिम रूप से उसे उत्पन्न किया जाता है। ए ऑप्शन है आपका थोरियम, बी ऑप्शन है रेडियम, सी ऑप्शन है प्लूटोनियम और डी ऑप्शन आपका यूरेनियम। तो आपने बताना है कि इनमें से वो कौन सा तत्व है जो प्रकृति में नहीं होता लेकिन कृत्रिम रूप से उसे उत्पन्न किया जाता है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रेडियम जो है वो प्रकृति में नहीं होता है लेकिन उसे क्या किया जाता है, कृत्रिम रूप से उत्पन्न किया जाता है। तो रेडियम आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु जल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन पैदा नहीं करती है। ए ऑप्शन है पोटेशियम, बी ऑप्शन है कैडमियम, सी ऑप्शन है सोडियम और डी ऑप्शन आपका लिथियम। तो आपने बताना है कि इनमें से कौन सी वो धातु है जो जल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन को पैदा नहीं करती है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कैडमियम जो है वो जल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन को पैदा नहीं करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ आरएनए तथा डीएनए दोनों में पाया जाता है। ए ऑप्शन आपका एडिनिन, बी ऑप्शन है थाइमिन, सी ऑप्शन है यूरेसिल और डी ऑप्शन आपका इनमें से कोई नहीं। तो आपने बताना है कि इनमें से कौन सा पदार्थ वो है जो आरएनए और डीएनए दोनों में पाया जाता है। अगर आप लोगों ने एनसीईआरटी वाली सीरीज जो है वो देखी होगी तो आपको इसका आंसर पता होगा। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए एडिनिन। तो एडिनिन जो है वो आरएनए और डीएनए में पाया जाता है और आरएनए डीएनए से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इन दो टॉपिक को आप लोग अच्छे से आप लोग अपने तैयार कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि राइबोसोम प्रोटीन तथा डैश के बने होते हैं। ए ऑप्शन है आपका टीआरएनए, बी ऑप्शन है आरआरएनए, सी ऑप्शन है एमआरएनए और डी ऑप्शन आपका एसआरएनए। तो आपने बताना है कि राइबोसोम प्रोटीन और किसके बने होते हैं और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि आरआरएनए। तो राइबोसोम जो है वो प्रोटीन और आरआरएनए को मिलकर बनाए गए होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। और अभी तक आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर क्लिक कर लीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और सभी दोस्तों के साथ अपने शेयर कर दीजिएगा। और इसकी जो पीडीएफ फाइल है वो आपको हमारे टेलीग्राम और whatsapp group में देखने के लिए मिलेगी, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए गए हैं। और टेलीग्राम जो हमारा ग्रुप है Lab assistant के लिए, उसमें जो है हर शाम को आपके Lab assistant के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का जो है पोल क्रिएट किया जाता है, तो आप उसमें भी पार्टिसिपेट करके अपनी जो तैयारी है उसे मजबूती दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि जिन पौधों में संवहन ऊतक अनुपस्थित होते हैं परंतु भ्रूण का निर्माण होता है रखे गए हैं। ए ऑप्शन आपका अनावृत बीजी में, बी ऑप्शन है टेरिडोफाइटा में, सी ऑप्शन है ब्रायोफाइटा में या डी ऑप्शन आपका आवृत बीजी में। तो आपने बताना है कि जिन पौधों में संवहन ऊतक अनुपस्थित होते हैं उनमें भ्रूण का निर्माण होता है, तो वो इनमें से किन में रखे गए हैं। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी ब्रायोफाइटा। तो ब्रायोफाइटा में रखे गए हैं वो पौधे जिनमें संवहन ऊतक जो है वो अनुपस्थित होते हैं परंतु भ्रूण का निर्माण होता है, उन सभी पौधों को ब्रायोफाइटा में रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि वॉक्समैन को किस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ए ऑप्शन आपका पेनिसिलिन, बी ऑप्शन है आपका स्ट्रेप्टोमाइसिन, सी ऑप्शन आपका नियोमाइसिन और डी ऑप्शन आपका क्लोरोमाइसिटिन। तो आपने बताना है कि वॉक्समैन जो है वो उनको किसकी खोज के लिए इनमें से नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि स्ट्रेप्टोमाइसिन जो है उसकी खोज के लिए वॉक्समैन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि पौधों में असंग जनन है। ए ऑप्शन दो युग्मकों का विखंडन द्वारा नए पौधे को जन्म देना, बी ऑप्शन अर्धसूत्री विभाजन तथा निषेचन के बिना ही नए पौधे का निर्माण करना, सी ऑप्शन एक व दो दोनों, या डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों ने बताना है कि पौधे में जो असंग जनन है वो इनमें से क्या होता है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अर्धसूत्री विभाजन तथा निषेचन के बिना ही नए पौधे के निर्माण को क्या कहा जाता है, असंग जनन कहा जाता है। इस बात को ध्यान रखेंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि बीजांड में अर्धसूत्री विभाजन होता है। ए ऑप्शन बीजांड काय में, बी ऑप्शन गुरु बीजाणु में, सी ऑप्शन गुरु बीजाणु मात्र कोशा में, या डी ऑप्शन आपका बीजांड वृत्त में। तो आपने बचाना है कि बीजांड में अर्धसूत्री विभाजन इनमें से किसमें किया जाता है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि गुरु बीजाणु मात्र कोशा में आपको अर्धसूत्री विभाजन देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि कौन सा पदार्थ पौधों के लिए एक सूक्ष्म पोषक होता है। ए ऑप्शन है कार्बन, बी ऑप्शन है आपका ऑक्सीजन, सी ऑप्शन है नाइट्रोजन और डी ऑप्शन आपका बोरोन। तो आपने बताना है कि इनमें से कौन सा पदार्थ पौधों के लिए एक सूक्ष्म पोषक होता है और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी बोरोन। तो बोरोन जो है वो पौधों के लिए एक सूक्ष्म पोषक का कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने हेतु प्रयुक्त गैस है। ए ऑप्शन है एसिटिलीन, बी ऑप्शन है ईथेन, सी ऑप्शन है हाइड्रोजन और डी ऑप्शन आपका कार्बन डाइऑक्साइड। तो आपने बताना है कि जो हरे फल होते हैं उनको कृत्रिम ढंग से पकाने के लिए कौन सी गैस को प्रयोग में लाया जाता है और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि एसिटिलीन। तो एसिटिलीन जो है वो हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने के लिए प्रयुक्त की जाने वाली गैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि सामान्यतः अचार को नमक तथा तेल के संतृप्त घोल में तथा मुरब्बे को शर्करा में सांद्र घोल में संरक्षित रखा जाता है, क्योंकि ए ऑप्शन है ये नरम बने रहते हैं, बी ऑप्शन है सूक्ष्म जीव जीव द्रव्य संकुचित होकर मर जाते हैं और सी ऑप्शन है ये गल जाते हैं या डी इनमें से कोई नहीं। तो आपने बताना है कि सामान्यतः अचार को नमक तथा तेल के संतृप्त घोल में तथा मुरब्बे को शर्करा के सांद्र घोल में संरक्षित रखा जाता है, तो उसका क्या कारण है। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जो सूक्ष्म जीव और जीव द्रव्य संकुचित होकर जो है वो मर जाते हैं, जिसके कारण अचार को नमक तथा तेल के संतृप्त घोल में और मुरब्बे को शर्करा के सांद्र घोल में संरक्षित रखा जाता है। एक बार फिर से आपको बता दूं कि इस प्रकार के जो व्यवहारिक क्वेश्चन होते हैं वो आपके एग्जाम में आपको देखने के लिए मिलेंगे, तो इस प्रकार के व्यवहारिक क्वेश्चन की आप लोग स्पेशल तैयारी कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि केसर में पुष्प ए ऑप्शन कम ताप पर घुल जाते हैं तथा अधिक ताप पर बंद हो जाते हैं, बी ऑप्शन कम ताप पर बंद हो जाते हैं तथा अधिक ताप पर खुल जाते हैं, सी ऑप्शन सामान्य ताप पर ही खुलते व बंद होते हैं और डी ऑप्शन आपका कम ताप पर ही खुलते व बंद होते हैं। तो आपने बताना है कि केसर में पुष्प इनमें से किस सिचुएशन को फॉलो करेंगे और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि केसर में जो पुष्प होते हैं वो कम ताप पर बंद हो जाते हैं और अधिक ताप पर दोस्तों खुल जाते हैं। इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे, यानी कि केसर में जो पुष्प होता है वो कम ताप में बंद होते हैं और अधिक ताप पर खुलते हैं, इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। तो ये था दोस्तों हमारा आज का सेशन जो आपका Lab assistant और पर्यावरण पर्यवेक्षक के लिए इंट्रोडक्शन सेशन था, जिसमें हम लोगों ने आपके जो एग्जाम ओरिएंटेड डाउट्स थे वो भी क्लियर किए हैं और साथ में जो आपका इंट्रोडक्शन जो क्लास है जिसमें हमारे MCQ होंगे और किस प्रकार से सीरीज आगे को चलने वाली है वो सभी हमने आज के सेशन में कवर किया है। तो I hope दोस्तों आप लोगों को आज का जो सेशन है ये पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को सेशन पसंद आया है तो इस सेशन को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन जरूर कीजिएगा ताकि नेक्स्ट पास जब इस सीरीज का अपलोड हो तो आप सभी के पास एक नोटिफिकेशन आ जाए। तो दोस्तों आप सभी के पास पर्यावरण पर्यवेक्षक और Lab assistant की तैयारी करने के लिए छह महीने का पर्याप्त समय है, उससे पहले आपके लोगों का एग्जाम नहीं होगा, तो जुट जाइए आप लोगों की तैयारी पर।
आप सभी को हमारी uttar pathshala की पूरी टीम की तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं और thank you for joining us. Thank you till next video.